अपने खतरनाक फन और डराने वाली सीधी मुद्राओं के साथ, cobra पृथ्वी पर सबसे प्रतिष्ठित सांपों में से कुछ हैं। उनकी सुंदरता, गौरवपूर्ण रुख और विषैले दंश ने उन्हें सम्मानित और भयभीत दोनों बना दिया है। Madison, Wisconsin स्थित सरीसृप विज्ञानी Sara Viernum ने कहा, cobra पूरे Africa, मध्य पूर्व, भारत, दक्षिण पूर्व एशिया और Indonesia में पाए जाते हैं। ये शब्द पुर्तगाली cobra de capello से आया है, जिसका अर्थ है फन वाला सांप। इस बारे में कुछ असहमति है कि वास्तव में cobra क्या है और cobra को कैसे परिभाषित किया जाता है। इसके आधार पर cobra प्रजातियों की संख्या 28 से लगभग 270 तक होती है। आनुवंशिक रूप से सच्चे cobra Naja वंश के सदस्य हैं। फिर भी Vietnam के अनुसार cobra नाम अक्सर सांपों की कई प्रजातियों का संदर्भ देता है, जिनमें से अधिकांश जहरीले सांप परिवार Elapidae में हैं। Elpididae में मूंगा सांप, krait और mamba जैसे अन्य सांप शामिल हैं। इनमें से कई सांपों के पास या तो फन होते हैं या उनके शरीर के ऊपरी हिस्से को उठाने की क्षमता होती है। cobra Elapids जहरीले सांप हैं जिनके मुंह के सामने ऊपरी जबड़े में खोखले नुकीले दांत लगे होते हैं। सैन डिएगो चिड़ियाघर के अनुसार ये सांप अपने नुकीले दांतों को शिकार पर दबाकर नहीं रख सकते हैं, इसलिए वे अपने दांतों के माध्यम से जहर इंजेक्ट करते हैं। उनके पास गंध और रात्रि दृष्टि की उत्कृष्ट समझ होती है। अपने trademark हुड के अलावा cobra के पास गोल पुतलियां और चिकनी शिल्कें होती हैं। रंग अलग अलग प्रजातियों में व्यापक रूप से भिन्न होते हैं। cobra के लाल, पीले, काले, धब्बेदार, धारीदार और कई अन्य रंग और पैटर्न हैं। cobra विशाल सांप हैं। कई प्रजातियां 6 फीट 2 मीटर से अधिक लंबी होती हैं। केप स्नेक कंजर्वेशन के अनुसार फॉरेस्ट cobra सबसे बड़ा वास्तविक cobra है, जो 10 फीट 3 मीटर तक पहुंचता है, और ऐश का थूकने वाला cobra 9 फीट 2.7 मीटर है, जो इसे दुनिया का सबसे विशाल थूकने वाला cobra बनाता है। सबसे छोटी प्रजाति मोजाम्बिक स्पिटिंग cobra है, जो लगभग 4 फीट लंबा 1.2 मीटर है। किंग cobra सबसे लंबा जहरीला सांप 18 फीट 5.5 मीटर तक पहुंच सकता है। विरनम ने कहा, cobra की सबसे प्रसिद्ध विशिष्ट शारीरिक विशेषता उनका हुड है। हुड तब होता है जब सांप अपनी गर्दन की पसलियों को फैलाता है, जिससे सिर के पास उसके शरीर का एक चपटा, चौड़ा भाग बन जाता है। यह एक आश्चर्यजनक और खतरनाक तमाशा पैदा।